आप सवाल जहसे हैं बात खतम करते हैं यह बात खत्म होगा कि अब लंबी करने के क्या दो तो हर पड़ी है न हमें हर चीज निपड़ी आप मसला यह है कि जब एक आगर मैं आपको बोलूँ यह पावर 10 पे मुझे कोफिशन बताओं तो क्या कोफिशन बताओं अगर मुझे कोफिशन बताओं तो कहने का मतलब है कि कोफिशन को कैसे लिखोगे अगर आपने पावर 10 में या पावर 20 में कोफिशन आ रहे हैं 21 अब 21 कोफिशन कैसे लिखोगे यहां पे जरलाइस तो अब लिखी नहीं सकते आपको इतना लंबर प्राइंगल बना करना पड़ेगा अब यह मसला आगया अब इस मसले का हल भी हमें निकालने अब इस मसले का हल क्या है और यहां पर कंबिनेशन आईगी अब आपको बोलों कोफिशन ही कहानी का दावरा सब ठीक है यह जो आपने पास्टान ट्राइंगल लिखा है ना सेम इस चीज को कंबिनेशन की फॉर्म में लिख सकते हूं कैसे यह जो पर रवन लिखा ला है इसको सबसे पहले अब इस ताह लिख सकते हूं जीरो यह इसको मैं डूसी फॉर्म जर्नलाइस केंसे 0C0 बाहरा था करके दिखा देता हूं कि जो आइडिल केस होते हैं करेंशन के अशर नहीं रहें तो यह तो फ्रव इस अशर पर अब बदेखता हूं इस वन को मैं लिख जिख वाए जिए और दूसर वाल दूसी बहुंता और दुसरा लगा नुश्की तो अब साथ पांशना आप आप तुलत पीजिरो के टूशी जीरो को सी सीवान फोसी टूब फोट पैज़ो थे गजिए जीरो फिर सीवान इस ऊट एयुट थे थे प्रह जी जीरो पॉर्ट पांशने करें आप यह हूं इसमें से एक, दो, तीन, चार्व, ये पांस भी रहा है, 4C0 का अंसर बन होता है, जब P निचे 0 लिखावा है, अंसर बन होता है, तो सब का अंसर बन होगा, इसी ज़रा, जब उपर और नीचे वाई नंबर सेम होता है, तो कम्टिनेशन का अंसर बन होता है, क Ooh पूरी आएका होग हुए और इसकी कोई सा थी ये प्लस भी होड़ लेकिन इसकी साथ आठी रहा है उसको मुने पहली रहा है तो आठी रहा है तो देखो आठी रहा है इसमें चेटी के बादा रिखी नहीं सकता था लेकिन इसमें को जो गोई मौताजी नियुक्त ने तो आठी रहा है तो आठी रहा है अधी रहा है और देखो एक्जक्ट वही होगा पहले चीज यह और यह बन है है अच्छा सेविवन सेविन दोटा है सेविन सीडू निकाल के देखना सैविन टेक्टोरियल अपॉन फाइफ वैफ यह जाएगा सैविन टू दू इस तरह तो देखना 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 रहा हुए वहां पर कोड़ाएं टिटी न ही होता है किस नहीं पढ़ा तो में डिटेल में डिसक्स किया था कॉपिभिमेंटरी कमिनेशन से तो देखो reglas DPr sub और किऊचे भें नंबर से तो कॉपिजिए हैं इसी तरह 7C1 की कॉपिमेंटरी कि तो दोनों के आंसर से एक कॉपिए तो कहने का मतलब है जो पास्कल ट्रागेल नियुट हमें कोफिशंट दी है ना उन एक्जट कोफिशंट को कमिनेशन की फॉर्म में लिख सकते हो फाइदा क्या हुआ फाइदा ही हुआ कि अब यह किसी रॉह क्यों होताज नहीं है अगर आपको सकते हैं अगर आपको यादो जो कमिनेशन का फॉर्मला है उसको पर्मूटेशन भी कह सकते हो अगर आपको यादो याद हो जब साथ ऑब्जेक्ट हो जिसमें पांच एक जरसी हो दो एक जरसी हो याद है वहारा काम कर सकते हैं तो that's why आप यह बोल सकते हों कि हम पर्मोटेशन यूज्स कर रहें इसके ओपर लेकर वह ढूर्स याप वाली पर्मोटेशन है लेकिन नॉमलियम कमिनेशन यहां भी ऊसकर होते हैं यहां कि यहां पर आग कैसे रही है तो उसकी बहुत सिंपल है एक इसम लिख सकते हो ना आप अगर आप अब अबजर्ब करें यहां पे यह तीन फ्लैकेट्स है जब आप इनको आपसे मुटिप्ला करोगे तो चार किसन की ट्रॉम्स आएगे पहली किसम की ड्रॉम्स क्या होगी एक्षायर क्या होगी अच्छा एक्षायर क्यों को आप इस तरह लि स्क्राइब जिसको ए डी डी आप लिख सकते हैं और चौदे किसम की ड्रम क्या होगी बीक्यूब मतला बी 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 इस चार किसम की ड्रम है अब कंबिनेशन यहां पर कैसे आईए जरू उस चीज़ को लिख सकता हूं तूसीटू तूसीवन तूसीजियो सेनी आंसर आ रहे हैं कोई फर्क ने पढ़ेगा क्योंकि वही बात है कॉप्लिमेंट्री कंबिनेशन स्टार्टिंग के सेम है आप लिपेस कर सकते हो वाई इस और को फर्क पढ़ेगे इसको इस फाइप लिए तो फर्क पढ़ रगा नहीं तो आप इस तरह भी स्टार्ट कर सकते हैं तो इस फर्म में लाने के लिए ना अपी जो बात बताने लगा हूं इसमें बी के रेफरेंस आपको बात बता रहा हूं तो यह चीज़ आपके पास आएग 3C3, 3C2, 3C1 और 3C0 अगर A के रेफरेंसे में बात करूँगा लेकर आपके बी के रेफरेंसे बात करों तो एक्जेक ली चीज़ आ रही होगी जो मैं आपनों को समझाना चाहा हूं अगर आप इन तीनों ट्रम में देखो तो बस आप एक चीज़ यहां पे कम्बिनेशन का स्केर्म केसा आया कैसे आप यहां पर देख सकते हो के भी नजर आ अपको बी नजर नहीं आरे तो आपको कह सकते होसे कीसकों इसमें सकने कितरे चूज करने हैं कोई भी चूज़ नहीं करनाा को यहां जेगार ला ना optic सा बताता हुं तेन जीज़ मां आप मैं मुल्डीप्ल फिर A को B से करो और A से करो यह मन breakthrough अब पर B को B से करो पुर बी पिर पेजिकों विसे कशलों और एंड यहाँ जायगा भी बीए ऑड को से करो जो आपके सामने लिग्ञा रिखा टो यह आपके पास तो आठ लेकिन यह तिन यह जासी तब दूटर चार्टर होती है क्योंकि एक ही ना दो एक आपको नहीं तो आप क्या किसकते हो कि यह आपके पास थीं ब्यद्ा हैं उसमें से कित्रे कर दो टूर्प यंवन के बराबर disease क्मिनिशन यहां से क्या आ रिए तो कमिनिशन यहां इस तरह आ रुप इसमें कि ट्रे मिरें चैने एक इन उसमेंसे आप एक स्राइब यह इसमें आपको एक combination में एक बी नजर आ रहे हैं तो रोड़ तीन भी हैं तीन भी में से एक सेलेक्ट करने हैं तो यह क्या हो जाएगा 3C1 क्या होता है 3D आपको थी नजर आ रहा है आप तीन जान गींज होता है कि आपने क्या सलेक्शन चाहिए तो यह एक ही माननी चाहिए तो ऐसा नहीं होता है मैंने आपनों को पहले ही गदाया था है counting और combination में difference आपको नदर आता है एक चीज का वह difference क्या होता है कि for example ही मैंने chapter 7 में भी दिती बात कि अगर आपके बारा अंडे हैं अंडे सब सेम है consider करो सब सेम अंडे तो 12 एंडे मैं से कोई एक आपने उठाने तो उनको ठाने के कितने थाओं अगर को नइकान में अब और fury लो definite वो भी तो वही combination है, same ही तो under हो, तो आप उसको अलग तो नहीं बोल पाओगे, फिर बहुत है फिल आपको चौता under उठा रहे हो, वो आप देखो कि वो भी तो same ही है, तो वो तो एक ही combination मानी जाएगी, बार बारा पे एक ही चीज़ उठा रहे हो, तो आप क्या बलोगे, बार सारा तरीके ही है, उनको किस तरह explain करते हैं, इस तरह explain करते हैं, कि यह आपने पहरी position से under हो यह combination है, आपने पांच फी पूसिशन से under हो, यह तीसी पूसिशन है, है वो under same ही, चीज तो same ही आर ही हर दवा, हर combination में same ही under हो आपके बास, क्योंकि under सारे तो यहां पर आपके दिखो तो यहां पर यहां पर कंडिनेशन में आप ने यह वला भी उठाए तो तो दो तो जब्सक्राइब तो तो इस तरह थैंगे इस तरह अगर कितने वी इंटाने के कितने तरीगे तो तीन में से तीन उठाने के कितने दरीके होता है? रहाद देता है तो यहां से यह combination आरी हो जैसे इसमें आगर आप देखो तो अगर पहली combination में देखो इसमें आपने यह दो भी उठाएं कहने का मतलब इस A को आप B से multiply करो इस से multiply करो A, B, B आजएंगा दूसरी combination में B और B पहली और तीसरी से उठाएंगा मतलब इस B को A से multiply करो इसको B से multiply करो और तीसरी में आपके शुरू के दो B उठाएंगा मतलब B, B और A जब तीन ट्रैकेट को हम multiply करते हो तो इस तरीके से multiply करते हो कि पहला है A को A से करो, A से करो, फिर A, A, B फिर जब यह दोनों खत्म हो जाएंगा, अब इदर आज़ो, A को B से पकड़ो, और A से करो, फिर A को B से पकड़ो, भी से करो, खत्म हो जाए, अब इस दूसरी पर आज़ो, पिर A से करो, फिर B को A से करो, इस तरह आज़ो आज़ो तो अगर आप देखो, exact हुई combination का, यहां पर concept लग रहा है, that's why, आपके जो binomial में coefficient यहां से combination आ रही है, यहां से combination आ रही है, यह concept आ पूरा combination इस तरह आ रही है, तो बच्छो, मैं रहे काफी detail में ने बता दी है, आप लों कहां से क्या चीज़ा आ रही है, अब वक्त आ गय अगर यहां के बस लिखा हो, तो अब किस तरह लिखोगे, सबसे पहले, coefficient की अपने लग बात की थी, A, B की पावर की लग बात की थी, तो जनलाइस अब लिखते हैं, सबसे पहले, coefficient बच्छो, nc0 होता है, अगर आप जनलाइस बात करो, nc0, nc0 का मतलब, अगर यहां पे n5 है, तो starting तो 5c0 से होता है, for example, n अगर यहां पे 4 है, तो starting कहां से होती है, 4c0, फिर 4c1, तो इसके साथ मैं, coefficient लिखूंगा, अगला क्या होगा, nc1, for example, n अगर 4 है, तो आपने देखा, अगला क्या होता 4c1, तो इसको आप nc1 बोलोगे, यह nc2 होगा, यह nc3 होगा, यह nc nc0, nc1, तीज़ी को आप लिख सकते हो, nc0, nc1, nc2, जो चौती रहा है, इसको आप लिख सकते हो, nc0, nc1, फिर यहां पे nc2 आएगा, यहां पे nc3 आएगा, कहने का मतलब चीज़ें लिखी है, इसको आप जो उपर नंबर लिखा गया, इसको जनलालाइस बात कर दो, n कह दो, ठीक है, तो जनलालाइस बात करने का फाइदा है कि असल में आप बताना है चाहरे हो, कि कोई भी पावर हो, यहां पे, starting आपके 0 से करना है, फिर आपने 1 जाना है, फिर आपने 1 जाना है, करते करते, कहा तक जाना है, जो पावर है उतना तक जाना है, और जैंपिल लिए के आपjal है, जैंपिलाइस बताया है, फिर दूसे टिन में एक पावर ग्या होती है, अब दूसी टिन में क्या होगा, एकक ही कम हो जाएगी, एकक पावर होजेगी, chociaż N- One जबके भी की पावर क्या होगी, अब यह बढ़ता जा गया, पर तीसे lefty क्या होगा, Azamaduk में चौथी प्रम्प प्रेश्म लेख लेता हूं ताके मजीद कॉंसेट्ट लेखें एंजी 3, a की पावर, n माइनस 3, b की पावर 3 अब लेखते हैं यहां पर हम जर्ल ट्रम्प जर्ल ट्रम हमने a, b की फार्म में देखी थी तो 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 कोफिशन की फार्म में जर्ल ट्रम देखते हैं क्या है तो अगर आप एक पैटर्न आपको नजर आ रहे है यहां में पहले ट्रम के साथ न मैं b की पावर जिख लिए लिए आप हर ट्रम में देखो कुछ चीज़ें आपको सेम नजर आगी है यहां पे नबर लिखा है वही यहां पे न से माइनस हो रहा है वही बीकी पावर है सब में उबस्टर्फ कर लो वन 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 टू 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 तू टू तू थी से इलए से लाग तो अगर जनराइज बात को तो आप आर एक तो यहां पर लिखा है से माइनस होगा सेम बीग की इसको आप कहते हो ज़नल ड्रम ऑफ बाइनमें ते लुगा अब और एक जम्पिल आपको बुछ पांच भी ड्रम निकाल लो मैंने पहली बता है था आर पहली ड्रम में क्या होता है जीरो होता है दूसरी ड्रम में आज बन तैसरी में आर तू होता N C 5 छड़ी ड्रम है तो R की वेल्यू 5 होगी A की पावर N-5 B की पावर 5 यह जनरलाइस ट्रम है किसी भी बाइनोमेल की पांच भी ड्रम की कोई भी बाइनोमेल आपके पास लिखा हो A B कुछ भी लिखा हो आपके पास लिखा हो 2 प्लस X आपकी वोल पावर 5 प्लस आपके पास लिखा हो X-5 या इकान करते बढ़ा देज तो इनकी जर्ट अगर ने आपको बूलो इनकी छटी ठर्म निकालो इनकी चाटी ड्रम तो इसमें A2 है BX है इसमें AX है बी वाइए तो AB की वैल्यू चेंज हो पावर में जो खरक निबड़ेगा, सेम N होगा, सेम 5 होगा, N-5, पावर 5, क्योंकि जो छटी ड्रम है, उसमें A की बात है इसमें, कि R की वैली 4 होगी, sorry, R की वैली 5 होगी छटी ड्रम में, तो यहां पे 5, यहां पे 5, यहां पे 5 आएगा, इसी तरह यहां पे N, यहां पे N आएगा, अब फर्क होगा, इसका N 10 है, तो इसके लिए 10 आदेगा, इसका N 11 है, तो इसके लिए 11 आदेगा, ठीक है, और इन दोनों में A और B की वैली में फर्क होगा, पुट कर देना, दसवी ट्रम बोलेंगे R9 पुट कर देना, ठीक है, तो यह कलाती है General Drum, यह आपके सामें लिख्या न, यह पूरी कलाती है General Drum, हो बाइन होगे, तो इसके आखरी ट्रम यहां पे क्या होगी, अब इससे में बताया तो लिखी में हैं यह जो आपके पास मैंने कोपिशन लिखे में, इन में अगर आप एक चीज अब्जर्व करो, एक फॉर्मला बताया जाता है, उस फॉर्मली का प्रूव आपके सामने ही है, अगर आप अब्जर्व करो इन दो ट्रम को, और फिर हम अब्जर्व करेंगे इन दो ट्रम को, कोई भी दो ट्रम आप पिक करो, और नीचे वाली पिक करो, तो आपके अब्जर्व क्प्लीट हो जाएक है, जैसे यहां पर तू कैसे आया था, आपने इन दोनों को आपस में क्या किया था, एड ही तो ना, तो नीचे 1C0 को, 1C1 में है, तो आपके पास क्या रहा है, क cape 2C तो अंसर में क्या रहा रहा है टो यह दोनों थी थी थे आंसर में लाने किया बात कर रहा हूं है निचके पर यह दोनों की पावर कांशेंगी तो आंसर में बाइब जैदा होगी नफिकार अब नीचे आप यहां पे देखो जीरो है और जीरो है और वन है यहां पे धेको romance नीच अगर आप अबसर्फ करोम करो दोनों में एक उनिट का डिफरेंस है मतलब एक वानल miles जैदा है दूसरा है जैसे जीरो है ऐलों है ँते हैं तो एक यूनिट जैदा है ठीक है ये दोनों में बड़त करोगे ये जीरो पर है ये वन एये टो ए दो आरें अंसर बड़ी चीजा आती है तो फार आगर ये हैं NCR-1 और यह है आप और भी चेंज कर सकते हो क्यों मसला नहीं है इन दोनों आगे पीछे भी कर दो असल चीज क्या है अगर एक आर है तो एक उससे कम होगा मतलब एक कम है और एक जैदा है इसी चीज़ को डिफरेंट नदाब भी लिख सकते हैं मैं बताता हूँ लेकिन अगर यहां पर बड़ा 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 यहां पर आएगा तो यह पूरा आपके पास आगे इसका प्रूब भी है आप इन दोनों को जो फॉर्मिला होता है कमिनेशन को उससे सॉल्व करो इसको सॉल्व करो करो कि लेपिंस ता राइट साथ के बराबर है मैं उसमें जाना नहीं चाहाँ था आप देखो तो खुदी यह फॉर्मिला में जाएगा अच्छा इस फॉर्म टू एक बड़ा एक चोटा होना चाही हूं बड़ा है और माइनस फूब ऑला है उससे म्यानिश स्कार आपने कम किया जैसे इस टूर आया ऐसी तरह आपने देखने हैं लिखा वह कुछ लिए हो तो आपर जो से में इस परो मतलब आपको बाकी भी बता दिए और यह बनते हैं बहुत मश्कूर अगर मैं आपको आप निकालो 10C5 प्लस 10C4 अभी निकाल सकते लेकिन अप्छन में के फॉर्म में होगा वैल्य लिख्यों के फॉर्म में आपसे लिखा तो किस तरह निकालोंगे वहीं कौन से यह उपदा तो यह आपने पूरा कुछ निकाल रिखते हों कि अंतर गया एक निकाल प्लस अंसरा केने काम त्लब क्या है इसको मैंने था प्लस लिख यहांपी निकैसे अवह तो असल चीज आप ine पढ़ते ते इसमें जो था वो number of drum होती थी यहां पर सेंग रोल आर बता रहा लेगे आपको के number of drum कों से निकालने है लगा पांची तरो तो आट की वैलिू क्या रखो गए फूर एक जो नंबर अफ पर निकाले हैं यहां फूर कि वैलियुट करें के क्या ऊपर आप पोर एक है तो चौति ओप हैंने राइगी नाइग फूर जो आथ की वैलियुट वह उससे एक ज़्हार मारीए अगर 10 पुट करो गए तो कौँजी रमाइगी गयर वीट रमाइगी अगर 15 पुट करो गए तो 16 वीट रमाइगी, that's why R की जो भी value है यहाँ पे R प्लस 1 लिखा है कि अगर आप यहाँ पर 5 अगर आप इस फॉर्म पर तो यहां भी फूट करोगे यहां पर यहां पर प्रोट करोगे और यहां पर भी फूट करोगे तो बेसे की आपने 540 है लेकिन कौन से number of drum आई है आपके बाद? 5 plus 1 मतलब 60 drum आई है आपके बाद? और 60 drum में R क्या होगा? 5 होगा. गैर्बी drum में R क्या होगा? 10 होगा. एक कम होता है. तो that's why इसकी general drum आपको T R नजर नहीं आ रही T R plus 1 नजर आ रही है. ठीक है? तो इसको आप कहते हो general drum जिसको आप R plus 1 ट्रम भी कहते हैं. जैसे एनछ ट्रम आप दोते थे न, एन आपता है यहाँ पर, इसको R plus 1 ट्रम भी आप कहते हैं, चीकि? तो यह अपने बाते देखने हैं. अच्छा, उसके बददना, सिग्मा फॉम भी है. कर दो देखेंगे इसके सिंगा ओंधी कि एक स्मिशन फॉर्म में भी आप इसको लिख सकते हों सबस्टाइब आपको बताने चाहिए तो बाइनोमिल की जिटों को पता है तो सिंगा फॉर्म में सारी से लिख देंगे सिंगा इस बाइनोमिल की मतब a plus b कि पावर N की सिग्मा और ऑवी होती है आप स्टार्ट कहां से करते हो आपने सबसे पहरा है और आप स्टार्ट करते है जिरो से लेखे कहां तक जाते हो अइन तक जांगी होते हो और जल्लेटर फॉर्मूला क्या है? कि था की पावर ग्मा भी पावर 12 खिजम पने टीन व्हां दिश्ञें करा है जर्ट करों फॉर कि मैं निचाला के फ़िख प्रिट सबसे पहले हांप nosl 205 भी A की पावर 5-0, B की पावर 0, यह पहले ट्रम है, प्लस, दूछी ट्रम कैसा है कि, R की वेल्यू 1 पुट करो, 5C1, A की पावर 5-1, B की पावर 1, तिस्छी ट्रम कैसा है कि, R की वेल्यू 2 पुट करो, 5C2, A की पावर 5-2B स्कॉर, तो देखो, एग्जाक वही ट्रमारी जो आप वड़ता जा रहे हैं और वह जो पाइनोमल कोफिशेंट आ तो यह तो कहने का मतलड ही पुरा वाइनोमल कोफिशेंट ना इसके जनलराइस फोर्म यह है मतलब सिंग्मा की फॉर्म में आप इसको इस तरह भी लेख रहे होते हो यह पुरी कि समिशन फॉर्म है ठीक है